नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। बड़ी खबर Tamil Nadu से सामने आ रही है। Tamil Nadu के कुन्नूर में भारतीय वायुसेना का एक Helicopter Crash हो गया है और बड़ी खबर इसमें यह है कि दरअसल इसमें सीडीएस बिपिन रावत भी मौजूद थे। तो सीडीएस बिपिन रावत इस हेलीकॉप्टर में मौजूद थे और उनके साथ उनका क्रू मेंबर भी इस हेलीकॉप्टर में चौदह लोग इस हेलीकॉप्टर में सवार थे, जिसमें से ग्यारह लोगों के मौत की पुष्टि हो चुकी है। तो वहीं सीडीएस की हालत को लेकर अभी तक कोई पुख्ता जानकारी सामने नहीं आई है और खबर ये सामने आ रही है कि अब रक्षा मंत्री Rajnath Singh संसद में ये जानकारी लेंगे। लेकिन अपने आप में ये हादसा बहुत बड़ा है, बहुत गंभीर हादसा है और कहीं ना कहीं देश के लिए बेहद दुर्भाग्यपूर्ण दिन, क्योंकि सीडीएस बिपिन रावत इस हेलीकॉप्टर में थे तो जाहिर तौर पर जो उनके साथ तमाम क्रू मेंबर होंगे वो भी सर्वश्रेष्ठ रैंक के होंगे। यानी कितना बड़ा नुकसान देश का इस हादसे के साथ हुआ है, इसका अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि सीडीएस और उनकी पत्नी इस हेलीकॉप्टर में मौजूद थी। भारतीय वायुसेना और नीलगिरी के जो प्रशासन ने पुष्टि की है वो यही जानकारी निकलकर सामने आई है कि कुल चौदह लोग इस हेलीकॉप्टर में सवार थे, जिसमें से ग्यारह लोगों के शव बरामद किए जा चुके हैं। ये हेलीकॉप्टर कोयम्बटूर से सुलूर की ओर उड़ान भर रहा था, जहां बिपिन रावत को लेकर कॉलेज में लेक्चर सीरीज के लिए जाना था और सुलूर से उन्हें राजधानी दिल्ली के लिए उड़ान भरनी थी। तो यही तमाम जानकारी फिलहाल इस पूरे हादसे के बारे में निकलकर सामने आई है। लगातार आशंका इस बात को लेकर जाहिर की जा रही है कि वीडियो जो इस हादसे का सामने आया है वो बेहद चौंकाने वाला है, बेहद दिल दहला देने वाला वो वीडियो है, क्योंकि जिस तरीके से हेलीकॉप्टर के परखच्चे उड़े हुए हैं, जिस तरीके से आग और राख में ये हेलीकॉप्टर तब्दील हो चुका है, तो ऐसे में क्या सीडीएस बिपिन रावत की हालत क्या है, इसको लेकर ही तमाम लोगों की, देशवासियों की नजरें जो हैं वो इस खबर पर टिकी हुई हैं। जाहिर तौर पर दिल दहला देने वाला ये पूरा हादसा जो आज Tamil Nadu के कुन्नूर में हुआ है और नीलगिरी की ये भरा जंगल है, पहाड़ियां हैं जहां ये Helicopter Crash कर गया और इस तरीके से ये पूरा हादसा हुआ है। लेकिन देश के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यानी बिपिन रावत, जिनकी सेहत को लेकर फिलहाल तमाम जानकारी जो है वो जुटाने की कोशिश की जा रही है, कैसी उनकी हालत है, क्योंकि ग्यारह लोगों की मौत इस पूरे हादसे में हो चुकी है। तो फिलहाल उनकी पत्नी को लेकर भी तमाम जानकारियां जो हैं वो कहीं ना कहीं हासिल करने की कोशिश की जा रही है। आपको बता दें, फिलहाल भारतीय सेना के अध्यक्ष हों या फिर वायुसेना अध्यक्ष बी एस चौधरी हों, वो लगा, लगातार इस पूरे हादसे पर निगरानी बनाए हुए हैं। और खबर ये भी सामने आ रही है कि अब वायुसेना अध्यक्ष बी एस चौधरी इस पूरे हादसे को किस तरीके से देखा जाए, जांच के आदेश पहले ही वायुसेना की ओर से दे दिए गए हैं। वो सुलूर एयरबेस पहुंच रहे हैं, क्योंकि अपने आप में ये बड़ा हादसा देश के लिए कहीं ना कहीं बेहद दिल दहला देने वाला ये हादसा है। बिपिन रावत इस हेलीकॉप्टर में मौजूद थे, जो कि देश के पहले सीडीएस हैं। तो तमाम अलग अलग जानकारी इस पूरे हादसे को लेकर सामने आ रही है। और खबर ये भी है कि जिस हेलीपैड पर इस हेलीकॉप्टर को लैंड करना था, उससे कुछ ही दूरी पर यह हादसा हुआ है। ये बेहद गंभीर हादसा और चॉपर एम आई सेवनटीन सीरीज का था, ये भी खबर सामने आई है। बेहद सुरक्षित विमान में वो सवार थे। जाहिर तौर पर देश के अगर सेना प्रमुख हैं तो जाहिर तौर पर जिस हेलीकॉप्टर में वो सवार थे वो भी हेलीकॉप्टर बेहद सुरक्षित हेलीकॉप्टर की श्रेणी में आता है, लेकिन बावजूद इसके ये हादसा हुआ है। आखिर किस वजह से ये हादसा हुआ है, इसको लेकर भी तमाम अलग अलग खबरें सामने आ रही है कि मौसम की खराबी के चलते ये हादसा हुआ है। तो फिलहाल एयरफोर्स की ओर से जो ट्वीट कर जानकारी दी गई है वो यही दी गई है कि ये चॉपर जो है वो एम आई सेवनटीन सीरीज का था, जो कि आज हादसे का शिकार हुआ है। हादसे की वजह की जांच का आदेश एयरफोर्स की ओर से दे दिया गया है। और हादसे के बाद का जो वीडियो सामने आया है जिसमें चॉपर पूरी तरह से जलकर खाक हो चुका है, राख में तब्दील हो चुका है। तो ऐसे में इस भीषण हादसे को लेकर तमाम आशंकाएं जो हैं वो सामने आ रही हैं। फिलहाल जनरल बिपिन रावत के घर रक्षा मंत्री Rajnath Singh पहुंचे हैं, ये भी बड़ी खबर सामने आ रही है। तो लगातार इस पूरे हादसे के बाद ये अपडेट जो है वो इस पूरे मामले में सामने आ रही है कि सीडीएस के घर अब रक्षा मंत्री Rajnath Singh पहुंचे हैं। तमाम आशंकाएं बनी हुई हैं कि क्या सीडीएस को लेकर खबर सामने आएगी, लेकिन इस बीच रक्षा मंत्री Rajnath Singh का सीडीएस बिपिन रावत के घर पहुंचना अपने आप में कहीं ना कहीं दिल की धड़कनें बढ़ा रहा है, क्योंकि सभी देशवासियों की नजरें फिलहाल इसी खबर पर टिकी हुई है कि आखिर बिपिन रावत की सेहत कैसी है। उन्हें मिलिट्री अस्पताल में भर्ती कराया गया है, ये खबर सामने आई है। उनकी पत्नी उनके साथ हेलीकॉप्टर में मौजूद थी, उनकी हालत कैसी है इसको लेकर अभी तक कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट सरकार की ओर से या फिर एयरफोर्स की ओर से सामने नहीं आया है। लेकिन अब जो खबर आ रही थी कि संसद में Rajnath Singh रक्षा मंत्री इस पूरे मामले के बारे में जानकारी देंगे, लेकिन अब खबर ये भी आ रही है कि रक्षा मंत्री कैबिनेट की एक आपात बैठक के बाद अब बिपिन रावत के घर पहुंच गए हैं। तो फिलहाल कहीं ना कहीं बेहद मुश्किल वक्त देश के लिए और भारतीय सेना के लिए भी, क्योंकि बिपिन रावत सेना प्रमुख अगर हादसे का शिकार हुए हैं तो उनकी हालत कैसी है, उनकी तबीयत कैसी है, इसको लेकर लगातार लोगों के मन में तमाम आशंकाएं जो हैं वो उमड़ रही हैं। जाहिर तौर पर हर कोई बिपिन रावत की सेहत के बारे में जानना चाहता है, लेकिन पूरा हादसा देश के लिए झकझोर देने वाला है, क्योंकि एक बड़ा हादसा हुआ है और जिस वक्त भारतीय सेना एक ऊंची उड़ान भर रही है, जिस वक्त भारतीय सेना का मनोबल पूरा हाई है, उस वक्त इस तरीके का हादसा हो जाना ये अपने आप में बेहद कहीं ना कहीं बेहद दुर्भाग्यपूर्ण देश के लिए इस वक्त स्थिति है। तस्वीरें देखकर ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि आखिर जो तस्वीरें सामने आई हैं, जो आग की लपटें उस हेलीकॉप्टर में देखने को मिली हैं, जिस तरीके से वो हेलीकॉप्टर राख में तब्दील हो चुका है, तो ऐसे में बेहद भयावह ये हादसा है। फिलहाल CDS बिपिन रावत को लेकर क्या जानकारी निकलकर सामने आएगी, लेकिन देश के लिए एक बेहद काला दिन, बेहद दुर्भाग्यपूर्ण दिन, जिस तरीके से CDS बिपिन रावत का ये Helicopter Crash हुआ है। आपको बता दें, इस सेना के हेलीकॉप्टर में उनके साथ उनकी पत्नी और इसके अलावा उनका जो पर्सनल स्टाफ था वो भी इस हेलीकॉप्टर में सवार था। इसके अलावा लेफ्टिनेंट और तमाम जो भारतीय वायुसेना के आला अधिकारी थे वो इस हेलीकॉप्टर में सवार थे। जाहिर तौर पर अगर ये बिपिन रावत का हेलीकॉप्टर था तो कोई ऊंचे पद के जो पायलट होंगे वही इस हेलीकॉप्टर को उड़ा रहे होंगे। तो ऐसे में देश का एक बड़ा नुकसान कहीं ना कहीं इस पूरे हादसे के साथ हुआ है। देश के लिए बेहद मुश्किल वक्त, जिस तरीके से ये पूरी खबर सामने आई है। फिलहाल ग्यारह लोगों की इस हादसे में जान जा चुकी है, इस बात की पुष्टि हो चुकी है। वहीं बिपिन रावत और उनकी पत्नी को लेकर तमाम जानकारी फिलहाल सामने कब आएंगी, इस पर सबकी निगाहें टिकी हुई हैं। तो रक्षा मंत्री Rajnath Singh CDS बिपिन रावत के आवास पर पहुंच चुके हैं। तो इस पूरे हादसे के साथ ही देश में कहीं ना कहीं माहौल बेहद गंभीर हो चुका है। जिस तरीके से एक के बाद एक इस पूरे हादसे से जुड़ी खबरें सामने आ रही हैं और राजधानी दिल्ली में अगर बात की जाए तो तमाम जो आला मंत्री हैं वो लगातार मीटिंग कर रहे हैं। प्रधानमंत्री Narendra Modi को इस पूरे हादसे के बारे में जानकारी दी गई है। एनएसए अजीत डोभाल भी प्रधानमंत्री Narendra Modi के साथ मीटिंग की है, जिसमें रक्षा मंत्री Rajnath Singh, गृह मंत्री अमित शाह भी मौजूद रहे हैं। तो लगातार मीटिंग का दौर जारी है। वहीं जो वायुसेना अध्यक्ष हैं पी आर चौधरी, वो फिलहाल सुलूर एयरबेस पहुंच गए हैं, जहां ये पूरा हादसा हुआ है। और इसके अलावा अब रक्षा मंत्री Rajnath Singh CDS बिपिन रावत के आवास पर राजधानी दिल्ली में पहुंचे हैं, जहां उनकी दो बेटियां हैं वो मौजूद होंगी, उनसे मुलाकात करेंगे। लेकिन सबकी निगाहें इस बात पर ही टिकी हुई है कि आखिर CDS बिपिन रावत को लेकर क्या जानकारी देश को दी जाएगी, उनकी हालत किस तरीके की बनी हुई है, क्या कुछ जानकारी आने वाले वक्त में इस पूरे मामले में निकलकर सामने आएगी, ये देखना होगा। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।